Jabalpur में आरक्षक शारीरिक परीक्षा का आज तीसरा दिन है। 2 दिन में 2 युवकों की दौड़ के बाद तबीयत खराब हो गई। एक की जान ऑपरेशन लाइफ की मदद से बचा ली गई, लेकिन आज सुबह बेहोश हुआ युवक इतना भाग्यशाली नहीं था। अस्पताल पहुंचने से पहले उसकी सांसें उखड़ गईं। रांझी टीआई के मुताबिक आज SAF में चल रहे आरक्षक शारीरिक परीक्षा के तीसरे दिन शामिल हुए अभ्यर्थियों में वार्ड नंबर 8 छपरा खेड़ा जिला सिवनी निवासी नरेंद्र कुमार गौतम 22 वर्ष की 800 मीटर की दौड़ के बाद तबीयत खराब हो गई। वह दौड़ के बाद लेट गया था, उसे सांस लेने में कठिनाई हो रही थी। उसे तुरंत रांची अस्पताल और वहां से रेफर करने पर विक्टोरिया फिर जबलपुर हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। पिता शंकरलाल गौतम भी उसे परीक्षा दिलाने आया था। बेटे की मौत से वह बदहवास हो गया है। शारीरिक परीक्षा में युवक की मौत की खबर मिलते ही SP Siddharth Bahuguna सहित पुलिस का अमला जबलपुर हॉस्पिटल पहुंच गया है। 12 घंटे के अंदर 2 युवकों की हालत खराब होने के बाद से हड़कंप मचा हुआ है। अधिकारी अभी कुछ भी कहने से बच रहे हैं। शारीरिक परीक्षा में किसी अभ्यर्थी की प्रदेश में ये पहली मौत बताई जा रही है। उसे ऑक्सीजन सपोर्ट पर रांची से रेफर किया गया था। उसका पल्स रेट भी काफी कम हो गया था। प्रदेश में 6वीं बटालियन सहित प्रदेश के 6 स्थानों इंदौर, उज्जैन, भोपाल, ग्वालियर, सागर में आरक्षक की शारीरिक परीक्षा चल रही है। मंगलवार को जबलपुर स्थित SAF में आयोजित शारीरिक परीक्षा में 201 अभ्यर्थियों में 165 ही शामिल हुए। इसमें 53 सफल हुए। आवेदकों को शारीरिक परीक्षा में पहले 800 मीटर की दौड़ 2:45 मिनट में क्वालिफाइड करना होता है। इसके बाद लंबी कूद और गोला फेंक में शामिल होने का मौका दिया जाता है। मंगलवार शाम 4:30 पर दूसरी पाली की शारीरिक परीक्षा शुरू हुई। इसमें बालाघाट निवासी इंदर कुमार लिल्हारे 29 वर्ष शामिल हुए थे। उसने 800 मीटर की दौड़ पूरी की, फिर किनारे लगी कुर्सियों पर ठंडा पानी पीकर बैठ गया। थोड़ी देर में वह बेहोश हो गया। उसकी नाक व कान से खून निकलने लगा। उसकी हालत खराब देख मौके पर हड़कंप मच गया। वहां मौजूद चिकित्सकों ने 15 मिनट के अंदर इलाज उपलब्ध कराने की बात कही। इंदर को पहले रांची अस्पताल और वहां से उसे रेफर करने पर जबलपुर हॉस्पिटल ले जाया गया। SAF अधिकारियों द्वारा मांगी गई मदद पर SP Siddharth Bahuguna ने रांझी, घामापुर और ओमती पुलिस को अलर्ट कर सभी चौराहे तिराहे पर पुलिस जवानों की ड्यूटी लगाकर रास्ता क्लियर कराया जा रहा था। एम्बुलेंस इंदर को लेकर 8 मिनट में जबलपुर हॉस्पिटल पहुंची, जहां हॉस्पिटल में पहले से CSP RD Bhardwaj और TI Omti SPS Baghel डॉक्टरों की टीम के साथ मौजूद थे। इंदर को एम्बुलेंस से उतारकर ICU में ले जाया गया। वहां इलाज के 5 मिनट बाद ही उसे होश आ गया। डॉक्टरों के मुताबिक उसका BP जहां लो हो गया था, वहीं शुगर लेवल बढ़ गया था। फिलहाल उसकी हालत अब बेहतर बताई जा रही है। अभी वह अस्पताल में ही भर्ती है। उसे आगे शारीरिक परीक्षा में मौका मिलेगा या नहीं, ये भर्ती बोर्ड तय करेगा। जबलपुर में 2 दिन की शारीरिक परीक्षा में 403 में 341 अभ्यर्थी ही शामिल हुए। इसमें 127 शारीरिक परीक्षा में सफल हुए। 9 मई को जहां 202 अभ्यर्थियों में 176 शामिल हुए थे और 74 सफल हुए थे, वहीं 10 मई को 201 अभ्यर्थियों में 165 शामिल हुए और 53 सफल हुए। 2 दिन का औसत 37% सफल होने वालों का है।
तो नहीं है भैया जी।
हाँ, क्या हुआ था अंकल, आपको कैसे पता चला? आप कौन है?
मैं जो लड़का ख़त्म हुआ उसका बड़ा भाई हूँ।
कैसे हुआ था, क्या हुआ था, कुछ पता चला है?
मैं आपको बाद में बताऊंगा।
अच्छा, कहाँ से आए हैं आप?
मैं कैकड़ा गांव से हूँ, योगेश चौक से।
अच्छा, क्या नाम है आपका? अच्छा, क्या रनिंग वगैरह में कुछ हादसा हुआ था क्या?
मुझे कोई भी जानकारी नहीं है, मैं अभी पहुंचा हूँ,
अच्छा, कैसे जानकारी लगी आपको? हाँ नवीन भैया।
मैं आपको बाद में बताऊंगा।